प्रेम वो नहीं जो इंतज़ार किया जाए, प्रेम तो वो है जो महसूस किया जाए। प्रेम वो नहीं जो पाया जाए, प्रेम तो वो है जो जिया जाए। हर किसी की इच्छा होती है कि उसे ऐसा लाइफ पार्टनर मिले जिससे उसकी तकदीर बदल जाए। हर कोई अपने पसंद का रिश्ता ढूंढते हैं। कुछ लोग रिश्ता तो ढूंढ लेते हैं लेकिन घर वाले रिश्तों को मंजूर नहीं करते हैं, जिसकी वजह से शादी की बात नहीं बन पाती है। वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके लिए घर वाले रिश्ता ढूंढ लेते हैं लेकिन आपको पसंद नहीं आता है, जिसके वजह से शादी नहीं हो पाती है। ऐसे में यदि आप भी इन समस्याओं को झेल रहे हैं, इन समस्याओं से ग्रसित हैं और आपकी शादी में देरी हो रही है, बाधा आ रही है, तो आज हम आपको ज्योतिष के कुछ ऐसे उपाय बता रहे हैं जिससे आपकी ये समस्या दूर हो जाएगी और आपके घर शीघ्र ही शहनाई बजेगी। शादी में देरी के लिए यदि किसी लड़के या लड़की की शादी में देरी हो रही है तो एक पीले कपड़े में हल्दी की ग्यारह गांठ और सात सुपारी रखें। साथ ही इसमें एक जनेऊ लेकर उसमें सात गांठ लगाएं। अब आप पीले वस्त्र में थोड़ा सा गुड़, चने की दाल और ग्यारह पीले फूल लें। इन सब को एक साथ रखकर पीले वस्त्र की पोटली बना लें। इस पोटली को माँ दुर्गा के मंदिर में रखकर शादी की मनोकामना करें। ऐसा करने से शीघ्र ही शादी संबंधित गुड न्यूज़ मिल जाएगी। बहुत ही जल्दी आपको गुड न्यूज़ मिल जाएगा शादी से रिलेटेड। Love marriage के लिए यदि आप अपने पसंद का रिश्ता ढूंढ रहे हैं या ढूंढ लिया है आपने और Prem Vivah करना चाहते हैं लेकिन घर वाले राज़ी नहीं हो रहे हैं, तो शुक्ल पक्ष में पड़ने वाले गुरुवार को विष्णु भगवान और लक्ष्मी माता की पूजा के साथ उनकी तस्वीर के सामने स्फटिक की माला से ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः मंत्र का जाप करें। इस उपाय को ग्यारह गुरुवार करने से घर वाले Prem Vivah करने के लिए राजी हो जाएंगे और आप अपने मनचाहे लाइफ पार्टनर से शादी कर सकेंगे। लव पार्टनर को राजी करने के उपाय। यदि आपका किसी लड़के या लड़की से लंबे समय से अफेयर चल रहा है और आप शादी करना चाह रहे हैं किंतु आपका पार्टनर आपसे शादी करने के लिए राजी नहीं हो रहा है, तो प्रेम के प्रतीक भगवान कृष्ण के मंदिर में जाकर पूजा करें और उन्हें बांसुरी भेंट करें।
इस उपाय को करने से आपका पार्टनर शादी के लिए तैयार हो जाता है और आप हंसी खुशी के साथ उससे शादी के बंधन में बंध जाएंगे। लड़की की शादी में देरी के लिए यदि किसी लड़की की शादी में देरी हो रही है किंतु मन मुताबिक शादी का रिश्ता नहीं मिल रहा है, तो विवाह करने वाली कन्या सोमवार और शुक्रवार के दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पहले स्नान करें और भगवान शिव के मंदिर में जाकर उनका जलाभिषेक करें। साथ ही माँ पार्वती का सोलह श्रृंगार करते हुए उनसे मनोयोग्य वर की कामना करें। इस उपाय को नियमित तीन महीने हर शुक्रवार और सोमवार को करने से लड़की के लिए मन योग्य वर मिल जाएगा और लड़की की शादी तय हो जाएगी। लड़के के शादी में देरी के लिए यदि किसी लड़के की शादी में देरी हो रही है लेकिन शादी फिक्स नहीं हो रही है, तो लड़का गुरुवार का व्रत रखे और इस दिन केले के वृक्ष में जल चढ़ाए। साथ ही इस दिन भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करते हुए विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्र का पाठ करें। ऐसा करने से जल्द ही उस लड़के के लिए शादी का रिश्ता आएगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार Prem Vivah के लिए तीन माह तक लगातार हर गुरुवार को किसी भी मंदिर में जाकर प्रसाद चढ़ाएं और फिर उस भोग को लोगों में भी बांटें। इससे जल्द ही Prem Vivah के योग बनेंगे। इसके अलावा Prem Vivah में बाधाओं को कम करने के लिए कन्याओं को हर गुरुवार पीले रंग और शुक्रवार को सफ़ेद रंग के कपड़े पहनना शुभ माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि किसी Prem Vivah में रुकावट आ रही है तो वह व्यक्ति माँ दुर्गा की उपासना करे, साथ ही माँ दुर्गा के मंदिर में लाल रंग की ध्वजा चढ़ाए। हर शाम हर किसी के लिए सुहानी नहीं होती, हर प्यार के पीछे कोई कहानी नहीं होती, कुछ असर तो होता है दो आत्मा के मेल का, वरना गोरी राधा सांवले कृष्णा की दीवानी ना होती। जय जय श्री राधे।